Hi guys, welcome to Sizzling Tea. तो आज बात करते हैं सबा के vlog की। और मैडम शुरुआत करती है sabakajahan में आपका सबका स्वागत है। और आज तो रिज़ा की फेयरवेल है, तो आज हमें रिज़ा को साड़ी पहनानी है। और फिर एक साड़ी पहनाने के लिए मतलब तैयार हो जाती है। और इन्होंने ना साड़ी पहनाने के लिए अपनी भाभी से नहीं पूछा। देखिए भाभी तो ससुराल सिमर का और जितने भी इसने शो किए हैं 5-7 साल हर रोज़ साड़ी में रही है, तो भाभी तो एकदम परफेक्ट हो गई साड़ी पहनने में। लेकिन नहीं नहीं नहीं, भाभी एक्ट्रेस से क्यों पूछेंगे हम, हमें तो भाभी से लेना देना भी नहीं। और अपना आप तैयार वैयार होके इसने कहा मैं तैयार कर दूंगी ना, मैं हूँ ना डिज़ाइनर। फिर इसका सनी आता है और सनी को आजकल ऐसे बड़ा दिखा रही है बनियान में कि जब भाई अपना क्लीवेज दिखा सकते हैं तो फिर आप क्यों नहीं दिखा सकते सनी, आप किसी से कम है क्या? मैं नहीं दिखा सकती तो क्या मेरा बस चले तो मैं भी दिखाती अपना थोड़ा बहुत बॉडी पार्ट्स, हाथ दिखा देती हूँ नहाते हुए आजकल, बट तू तो दिखा, तू तो अपना कुछ शो ऑफ कर, भाई भी तो कितना करते हैं। तो आजकल सनी को बड़ा लेके आती है। फिर ये स-, इसको साड़ी वाड़ी पहना देती है, सब दिखा रही है साड़ी पहनाते पहनाते हुए। और आप सोचो इतनी गर्मी में काले रंग की साड़ी कौन पहनता है, वेलवेट का ब्लाउज, इसके साथ थोड़ा सा सिल्वर कलर का ब्लाउज पहनती है तो ज़्यादा अच्छा लगता, आ, सीक्वेंस वगैरह का, बट इसने ऐसा पहन लिया, मेकअप कर दिया लाल टिंट, लाल एकदम टमाटर जैसे गाल बना के। नहीं मेकअप तो मैं कर दूंगी, मेकअप मुझसे अच्छा कौन कर सकता है, लेकिन बाल स्ट्रेट करने मुझे नहीं आते, उसके लिए मैं बाहर से वो ब्यूटी पार्लर से मतलब सैलून से मंगा दूंगी तुम्हारे लिए ब्यूटिशियन। अब बाल स्ट्रेट करना देखा जाए तो और भी सिंपल काम है, बट नहीं, उसके लिए उसने पार्लर से मंगा दी। फिर यहाँ पे ये कुछ बोल रही थी इसको, हाँ इसको एक प्रोडक्ट आया हुआ था सनस्क्रीन टाइप का कोई प्रोडक्ट, जैसे मैंने स्किप कर दिया, मैं नहीं देखती ये सब। तो इसमें देखो इसकी आंखें पूरी भरी हुई थी, रो रही थी, ये रो रही होगी सुबह से, मुझे मादा नहीं जाना सर, मुझे मादा क्यों लेके जा रहा है, मुझे घबराहट हो गई, तो मुझे घबराहट हो रही है। लेकिन जो भी है, फिर इसने अपना पूरा मुंह पे फेस पे लगा लगा के अपना जो भी है सनस्क्रीन प्रोडक्ट, जो भी इसको क्रीम व्रीम मिली थी, इसने अच्छे से लगाई और अच्छे अच्छे अपने पोजेस दिए, थोड़ी शर्माई, थोड़ी इतराई, सब कुछ किया। फ्रेंड्स, अ, ramzan में इतरा सकते हैं क्या कैमरे के आगे, ramzan के अंदर ऐसे क्रीम लगा सकते हैं क्या, बताना फ्रेंड्स मुझे, ऐसे ऐसे पोजेस मार सकते हैं क्या महरम ना महरम के लिए? अ, सो फ्रेंड्स मुझे बताना ज़रा, मुझे अच्छा लगता है ऐसे पोज मारना, फिर ऐसे अदाएँ दिखाना, फिर मुझे याद आ जाता है अपने पुराने टिकटॉक के दिन जहाँ पे मैं बहुत सारी ऐसी रीलें बनाती थी, तो थोड़ा-थोड़ा मेरा ना नॉस्टैल्जिया वापस आ रहा है, तो मैं दोबारा से बनाऊंगी। आप बताना मुझे बनानी चाहिए कि नहीं बनानी चाहिए।
फिर रिजा आ जाती है, मतलब बाल वाल स्ट्रेट करके, अच्छी लग रही थी Riza, but only thing was, uh, her black outfit, it is not perfect for summer weather, but anyways they decided because they think they, they have a very good choice. Anyways तो वहाँ जाती है, फिर रिजा को अम्मी अपनी अम्मी को बोलती है, मम्मी देखो देखो रिजा कैसी लग रही है। इसकी अम्मी ने दरवाज़ा खोला और जब उसने कहा ना, अरे सबको बुला लो, सबको बुला लो, देखो कैसी लग रही है, और जैसे ही दरवाज़ा खोलेंगे भैया कोई ना कोई तो अपना फ़ोन पकड़ के खड़ा ही होगा, इनको पता ही है। तो जो रिएक्शन था ना इसकी माँ का, ये देखना कैसे रिएक्शन था, जो मैं एक्चुअली स्क्रीनशॉट पे कैप्चर करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, बट ऐसे मुंह बनाया था, भाई क्या मुसीबत है, सारे टाइम यही 24 घंटे इनका चलता रहता है, कभी इसको बुलाओ उसको बुलाओ। तो सब लोग बेचारों को लाइन लगा के खड़ा कर दिया गया। फिर रिजा मैडम आई हैं और मुझे जो सरप्राइजिंग लगा, सबसे पहले इसकी मम्मी, जो सबा की मम्मी है ना, भाग के गई, अरे रिजा तुम तो बहुत अच्छी लग रही प्यारी। फिर नानी कूद के गई, अरे बेटा बहुत प्यारी लग रही हो। और पैसे पहले जब इन्हें खड़ा किया था तो नानी का एक्सप्रेशन देखो, भाई क्यों खड़ा कर देते हो, जब मर्जी बुला लाते हो कमरे में से, क्या परेशानी है तुम लोग को, पता नहीं क्या क्या सूट करते रहते हैं बेटा। उसके बाद लास्ट में बेटी खाला है ना, वो गई, अरे रिजा रिजा तो तू लगी नहीं रही है, मतलब रिजा क्या लगेगी, रिजा ही लग रही है ना, और क्या लग रही है। लास्ट में जाके एकदम थोड़ा शौक से हो गई, भैया ऐसा मत कर देना कि अब सोचे कि भैया बहुत बड़ी हो गई है ये। तो ये उसका मतलब तुम्हारी सगी बेटी है, थोड़ा प्यार करो, उसके साथ रहने को तुम्हें मिल रहा है। पहले बचपन में तुम मौदा में रहते थे, अपने बच्चों को तुमने निग्लेक्ट कर दिया था टोटली, और अब जब आपको टाइम मिल रहा है तब आप उसको, उससे क्लोजनेस नहीं भी बढ़ा नहीं पा रहे हो, बॉन्डिंग भी कोई बढ़ा नहीं पा रहे हो। अनदर थिंग, ये ना इसको दवाई खाते हुए जरूर दिखा रहे हैं, इंजेक्शन लगाते हुए लास्ट सीन पे वो इंजेक्शन लगाते हुए छोड़ते हैं, अरे रिजा तुम्हें इंजेक्शन लगाने के लिए डॉक्टर आ गया है। बहुत अच्छी बात है, अपने भी इंजेक्शन और अपने भी दवाइयाँ दिखाया करो, दिखाती तो है ही, थायराइड की तो दिखाती है, मैं थायराइड की खा रही हूँ। फिर कहती है सबा, वो सबा कहती है फिर फराह मैम आने वाली है, सब लोग तैयारी में लग जाओ, सब लोग तैयारी में लगे हुए हैं कि कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, और देखो अम्मी अच्छे से फ्रूट काटना, हाँ ये वो सबको बोलती रहती है कि फराह मैम आने वाली है। और जैसे मैंने आपसे कहा था पिछले vlog में ही, पिछ-, पिछले पॉडकास्ट में, कि इन लोगों के रिश्ते इतने ख़राब हो चुके हैं कि इसको ये शूट करने ही नहीं देंगे, फराह को अपने vlog में नहीं लेने देंगे। और मेरी बात सच हुई, क्यों नहीं शूट कर पाई है? इतना बड़ा मौका, इंडस्ट्री का एक पहला इंसान इनके घर में आया है और सबा उसके सामने बैठी है और वो शूट ना कर पाए, क्यों? क्योंकि इसे अलाउड ही नहीं था। फिर यहाँ कहते हैं अरे बेटी खाला तुम हर रोज यही क्यों तलते हो, क्योंकि हम लोग बोलते हैं ना कि सारे दिन तुम यही खाते रहते हो। तो भैया वो क्या बोलेगी, जो ऑर्डर मिला वही तो बोलेगी, भाई तुमने ही बोला था अभी तुम पकौड़े बना लो, तो हमने पकौड़े बना लिए। बेचारी को पकौड़े वकौड़े बनाने के लिए रखा हुआ है और वो पकौड़े बनाती रहती है, बच्चे तो अपने भूल ही चुकी हैं। फिर नहीं हट जाओ मुझे भी तलने दो, दो चार, दो चार पकौड़े, सनी मुझे शूट कर ले, सनी जल्दी से आ जा।
अपना दो चार पकौड़ों में हाथ लगा रही है। अच्छा एक और चीज़, जब ये पकौड़े तल रही थी ना तो पूंछ पूंछ की बात हो रही थी, बंदर की तो पूंछ निकल ही आती है। और फिर से इसने ना अजीब सी शक्ल बनाई थी, आंखें ऐसे करके जैसे दीवारों पे देखती है ना ये कुछ वो, अ, अगर आपको मिल जाए तो देख लेना, जब ये बंदर का सीक्वेंस डालती है ना इसके शक्ल पे देखना, अजीब सी आंखें घुमा लेती है ये। सनी भाई सही है, तू कैसे झेल रहा है इसको और कैसे झेलेगा आगे आगे, बट इसका है तो कुछ तो गड़बड़ चक्कर है। अजीब अजीब शक्लें बनाती रहती है, पता नहीं क्या देखती है क्या दिखाती है और क्या होता है इसको। अगर इसका नॉर्मल में ये हाल है तो फिर इसको जब, अ, घबराहट होती होगी तो फिर तो क्या ही करती होगी। फिर भाई के यहाँ बैठी हुई है और फराह मैम आ गई है शायद, फिर हम बाद में शूट नहीं कर पाएंगे सनी, जल्दी जल्दी शूट कर ले, भाई ने मना किया है कि कोई भी कैमरा नहीं निकालेगा, फराह ने सख्त मना किया है, फराह नाराज़ नहीं हो जानी चाहिए, फिर भाई को काम नहीं मिलेगा ना सनी, और फिर हो सकता है तुझे भी काम दे दे। फिर बच्चे को ले जाते हैं पापा जी के पास, पापा जी थोड़े से तो खुश हो गए हैं, बच्चे को दिखा दिया, कभी-कभी तो दिखाना ही चाहिए। और आजकल बच्चा जैसे मैंने बोला था सबको बहुत दे रहे हैं, क्योंकि इनके पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि तुम बच्चा तुम्हारा कुछ गड़बड़ लग रहा है, तुम्हारा तुम देते क्यों नहीं हो, बाकी के साथ खेलने क्यों नहीं देते। तो आजकल ये बहुत ज़्यादा देने लगे हैं अम्मी को, बेटी खाला को। फिर मैडम जी तैयार हो गई अपने बालमेन के, अ, बैग वैग लेके। और जैसे कहते हैं ना, जैसे रिलेटेबल लगाने के लिए कि हाँ भैया हम भी आम लड़कियों की जैसे हैं, हमारे भी हस्बैंड हमें पैसा देते हैं खर्चा करने के लिए, और हम कैसे, ये फ्रेंड्स ये देखिए ये है मेरा आउटफिट। इतनी बड़ी गर्मी में काला हिजाब और काले कपड़े पहन के और काला बालमेन का बैग पहन के तुम मॉल चल पड़े। और जब बेटी खाला से पूछते हैं तुम भी चलो, तो अम्मा बोलती नहीं नहीं कैसे जाएगी, अ, काम भी तो है ना घर का काम। मतलब बेटी खाला को छोड़ गए और बाकी सारे को ले गए। उसके बाद रात को बेटी खाला का नंबर अलग लगा, मतलब दिन में से दो दो तीन तीन बार ये शॉपिंग करने चल पड़ते हैं। और लिटरली इसके पूरे vlog में ना 50% ऑफ the time shopping ही था। पहले शॉपिंग करने जाएगी और फिर दिखाएगी घर आके, मतलब 50, अ, पर, जैस-, जैसे मान लीजिए 8-9 मिनट्स का है तो 4-5 मिनट शॉपिंग में, लास्ट के 4-5 मिनट उन सब पैकेजेस को खोलने में। It's extremely boring. And then लोग कहते हैं फिर आप क्यों देखती हैं। मैं बहुत जल्दी बंद करने वाली हूँ इनका ना, अ, लिमिट हो चुकी है। They, they are like, uh, and somebody was asking me to, uh, talk about Armaan Malik. I'm like, I do not want to jump from one shitty vlogger to another shitty vlogger. I would rather watch something which increases my awareness about people, by awareness about life, awareness about, uh, surrounding, of what is going on in the world. I will watch Beer Biceps. I really like that guy. I will watch that him. तो anyways, yeah, let's come back to the shopping part. तो शॉपिंग में ना बीबा में घुसती है, ठीक है। अब बीबा में क्या होता है, obviously Biba is an expensive brand, तो बीबा में जाके तो वहाँ पे दिखाना श- शुरू करती है, ये देखो ये रिजा का वो रिजा का। वहाँ पे फिर कहती है नहीं अच्छा नहीं मिला, हमारे साइज के नहीं मिले।
और वहाँ स्पेसिफिकली वो बता रही होती है आपके साइज़ का ये वो तो बता देती है भाई XL, double XL, triple XL, two XL, three XL वो सब। तो बेसिकली वो शेड कर रही है कि रिजा का साइज़ इतना बड़ा है कि उसके कपड़े ढंग से मिल नहीं रहे हैं। फिर वो चले जाते हैं डब्ल्यू में, फिर डब्ल्यू का ही कोई ब्रांड होगा विशफुल वगैरह, उसमें घुस जाते हैं। वहाँ पे मैडम जी को चप्पलें पसंद आ रही है और सनी कहता है नहीं नहीं अभी तुमने इतनी चप्पल ले ली है। अब एक्चुअली ये जितनी भी चप्पलें लेने हैं, मैंने इसको कई बार नोटिस किया है, बहुत पुराने टाइप की एक चप्पल है, जो ऐसे होती है ना फ्लिप फ्लॉप टाइप की चप्पल जो होती है वो पहनती है, पहले से पहनती आई है। मतलब मैं ये नहीं कह रही कि वही चप्पल चल रही है इसकी दस साल से, बट उसी टाइप की लेती है, भले शो में आके नई नई टाइप की खरीद ले लेकिन पहन नहीं पाती है। तो सनी ने मना कर दिया एक ही टाइप की पहनती रहोगी क्या हमेशा। फिर यहाँ पे कपड़े कपड़े देख रही है, उसका सूट उसका सूट ले ला के फिर अपना वापस आया। और रेहान ने भी बहुत सारी शॉपिंग कर ली, रेहान थक गया है। अब देखो ये जब भी बाजार जाते हैं ना तो खूब सारा खाना पीना खाते हैं ये लोग हमेशा। अब रमज़ान चल रहे हैं, रमज़ान में खा नहीं सकते बाहर। अब लेकिन तुम तुम जाओगे बाहर, अगर तुम पानी भी नहीं पी सकते हो, खाना भी नहीं खा सकते हो और चलते चलते भी तुम थक जाओगे, शॉपिंग करते हुए भूख प्यास लग जाएगी, तो तुम वैसे ही फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, राइट। और इनको तो बाहर निकलते ही खाना चाहिए होता है। फिर बाद में बैठते हैं ये इफ्तारी के लिए। और ये देखो सनी लास्ट टाइम तूने मेरा शूट नहीं किया था, सनी मेरा शूट कर देना सनी, हाँ मैं तेरा शूट कर दूंगा। तो सनी बैठा होता है किनारे पे और ये मैडम जी ने अपना शूट करवाया था, मेरे को शूट कर ले, हाँ मेरे को खाते हुए, वो पीते हुए, उठते हुए, बैठते हुए। सनी मैडम के सामने छोड़ो, सनी तो के सामने तो बैठी थी वो भाभी नंबर टू। और ये देखो अपने अदाए शदाए दिखा रही है, भाभी नंबर टू इसे देख रही है, हो क्या रहा है भैया, ये क्या तमाशे चलते रहते हैं इनके, ये आराम से इबादत क्यों नहीं कर लेते हैं, ये क्या इनकी नौटंकियाँ चलती रहती है, जब मर्जी एक इधर से फ़ोन निकल जाएगा, कभी किधर से फ़ोन निकल जाएगा, वो बेचारी घबराई हुई घूमती होगी कि किस एंगल से मेरी प्राइवेसी ना भंग हो जाए। यहाँ पे देखो गुलगुले का नाटक, हाँ इस आज इसके भाई ने इसे बहुत सही शेड किया, बहुत सही किया। तो बेसिकली वो ड्रामे कर रहे थे, मैंने मम्मी की उससे ना गुलगुले निकाल लिए और हम दोनों ने कस्में खाई हैं एक दूसरे की कि हम मीठा नहीं खाएंगे। तो वो Shoaib कहता है हाँ हाँ ऐसा हो सकता है, आप बताइए ऐसा हो सकता है कभी मीठा ना खाए, शालू छोड़ दे, शालू नहीं भाई, भाई ने नहीं इसे हम ना रमज़ानों में नहीं खाएंगे और गुलगुले मीठे थोड़ी होते हैं। भाभी, भाभी ने टोटल इग्नोर मारा है, बकर बकर करती रहती है। फिर शुरू हो गई अपना ये, देखिए हम लोग अपना भाई के साथ मिलके, भाई हमारा वो करने वाला है गिव अवे, भाई ने डब्बा निकाला जिसको हम कल लंच बॉक्स बोल रहे थे, लेकिन फिर ना पता चला ये फ़ोन है। और वापस आके इन्होंने जो शॉपिंग का पिटारा खोला है, एक एक चीज़ दिखा रहे हैं, ये तुम्हारे लिए, ये बेटी खाला के लिए, ये अम्मी ये तुम्हारे लिए, और सब लोग अच्छा है, बहुत अच्छा है। और यहाँ पे मैंने ना टाइम स्क्रीनशॉट लिया था टाइम देखने के लिए। ये बजे हैं चार, तो ये रात के चार बजे होंगे या पता नहीं, रात के ही चार बजे होंगे, इफ्तारी करने के बाद बैठी हुई है ये। तो क्योंकि वहाँ से आए थे डायरेक्ट इफ्तारी करने पहुँच गई थी, राइट, इफ्तारी करने पहुँच गई थी। उसके बाद इफ्तारी करके नीचे बैठ गई है सबको जगा के कि मैं तो हमारे सारे पैकेट खोलूंगी, मेरा तो अभी vlog बच, बचा हुआ है, मुझे vlog बनाना है। तो सबको एक एक चीज़ें खोल के, ये उसके लिए, ये उसके लिए, ये मेरी बेटी खाला के लिए। बेटी खाला के तो कपड़े नहीं आए थे, राइट, बेटी खाला के कपड़े ही नहीं आए थे, तो बेटी खाला को ये गली वाला सूट पे, सूट की दुकान पे ले गई थी। अपने शॉपिंग के लिए बीबा में जा रही है, डब्ल्यू में जा रही है, और अम्मी की शॉपिंग भी इसने सही से करा दी है, बाकी बच्चों को भी ठीक ठाक करा दी है। लेकिन बेटी खाला जो इनके सारे घर का संभाल रही है देखा जाए तो आज, उनको ये इन्होंने छोटी दुकान से कपड़े दिलवा दिए। अब ठीक है, कपड़े मैं कह ये नहीं कह रही हूँ कि कपड़े ख़राब हैं, लेकिन ये क्यों किया? इन बेटी खाला के लिए भी ले आती कोई, वैसे तो अपने पहने हुए सूट ही देती है ना उन्हें, ऐसा तो है नहीं कि बेटी खाला की चॉइस से ही कपड़े मिलते हैं उन्हें, उनकी चॉइस चल भी क्या रही है, मतलब दूसरों के घर में रह के कोई अपनी चॉइस से जी सकता है क्या? उनकी चॉइस से ना वो सो पाती हैं, ना उठ पाती हैं, ना अपनी चॉइस से वो खाना बना पाती हैं, ना अपनी चॉइस से जब मर्जी दोपहर में आराम कर सकते हैं, क्योंकि जब मर्जी कोई आ जाएगा कैमरा लेके, कोई क्या यही आती है, बाकी दोनों तो आजकल आते नहीं है। तो अप, अपनी चॉइस से ले आती, क्योंकि जो सबा सूट पहनती है अगली बार एक बार पहनने के बाद तो बेटी खाला को मिलता है, तो सबा अपनी चॉइस से सूट क्यों नहीं ले आई? क्यों बेटी खाला के लिए वो उसने ड्रामा किया कि बेटी खाला को अलग से लेके जाऊंगी, फिर सनी अलग ले रहा है। सनी ने तो पूरे मोहदा के पूरे खानदान को आ, के लिए ईदी मनानी है उसको, उसने सारे के सबके लिए कपड़े ले लिए, ये मेरे पिताजी के लिए, मेरे फलाना ढिकाना के लिए, दोस्तों के लिए ले ले बेटा, दोस्तों के लिए भी ले ले। फिर कार में बैठ के चाय पीते हैं, फिर कहते हैं अरे बहुत दिनों बाद चाय पी है। तो जैसे मैंने कहा कि ये रमज़ानों में शॉपिंग करने निकलते थे अभी, तो ऑब्वियसली खा भी नहीं खा पी नहीं पाते होंगे, खजूर वजूर लेके चलते थे अपना, जो इफ्तारी करते हैं या जो मतलब जो भी है रोज़ा तोड़ते हैं, वो खजूर कार में बैठ के खा लेते थे। फिर वापस आ गए सारे के सारे पैकेट लेके, फिर इनका एक एक दिखाना शुरू हो गया है। और ये इनका जो असिस्टेंट टाइप बंदा रखा हुआ है इन्होंने, जो घर के सारे काम करता है, झाड़ू पोछा भी करता है, बर्तन भी मांजता है, सारे काम करता है। इसके लिए भी इन्होंने एक आध चीज़ें ले दी, कुर्ता वुर्ता तो टोपी, तो उसका मजाक बना रहे थे कि अरे तूने लड़की देख रखी है ये वो। फिर ये रिजा के कपड़े और अपने कपड़े, यहाँ पे रिजा यहाँ पे ऐसे दुपट्टा लगा लेना, यह बहुत अच्छा लगेगा, बहुत क्लासी लगेगा। भैया तुझे बड़ा पता है क्लासी लगेगा। अच्छा इसी बात से जो ये मेकअप का जो इसकी ब्रांड आई थी, मैंने तो स्किप कर दिया था, लेकिन एक आध सेकंड जो बीच में आ गया उसमें देखा था मैडम जी इंग्लिश में बोल रही हैं,
This is very nice brand, you have to apply this sunscreen on your face and rub it evenly, then only it will look cool and then only it will go inside the skin.
हर एक सेंटेंस के बाद कट हो रहा था।
तो मतलब भैया सनी लेके खड़ा होगा बोर्ड, अरे नहीं ठीक से बोल सनस्क्रीन,
हाँ, उसके बाद क्या बोलना है सनी, इसको कैसे बोलते हैं?
तो वो सब भैया उन्होंने जो कंपनी है उन्होंने बोला होगा कि ठीक से प्रोनाउंस करना, ठीक से बोलना। अच्छा ये देखिए, ये सबसे सस्ते से सूट थे जो अपनी सासू माँ के लिए लाई थी, और बाकी अपने लिए पिंक कलर का बीबा का सूट लाई थी। बीबा नहीं सॉरी, डब्ल्यू का सूट लाई थी। डब्ल्यू के कपड़े महंगे होते हैं, बीबा के कपड़े और भी महंगे होते हैं। और ये जो इस टाइप का कपड़े का सूट है वो तो सस्ता ही होता है। अब ये नहीं, ये देखिए अपना है, अपना दिखा रही है। तो ये मत बोलना कि नहीं बीबा में उनकी सास की मर्जी के टाइप का या उनकी पसंद के टाइप का नहीं मिलेगा, सब मिलता है, सब मिलता है, ऐसा नहीं है। सिंपल भी मिलते हैं बीबा में, बहुत शॉपिंग की हमने बीबा में, ऐसा नहीं है। लेकिन बीबा के कपड़े महंगे होते हैं, तो इसे तो दिलाना नहीं ना, सास वास का क्यों दिलाना है महंगे, अपने पहनने हैं, अपने आप को बनाना संवारना है, सनी को बनाना संवारना है। भैया सनी का संभाल लेना, कहीं तेरा पैसा गुल करके निकल ले। समझ में आया? लगते उसके आसार ऐसे ही हैं बिल्कुल। और देखिए इतनी सारी शॉपिंग करने के बाद, अच्छा बीच में इसने एक और चीज़ दिखाई थी, दो कपड़े निकाले और ये स्क्रीनशॉट डिफरेंट चल रहे हैं, जो अ, दो कपड़े निकाले और कहती है मैं इनका गिव अवे करूँगी, ड्राई क्लीन होके आए हैं। तो ड्राई क्लीन होके आए हैं मतलब तुम्हारे पहने हुए कपड़े थे, तो गिव अवे तुम पहने हुए कपड़ों का कर रहे हो। तो याद रखना दोस्तों,
फ्रेंड्स, तो क्या हुआ, हमने तो दो मिनट पहने थे, हाँ मेरा मतलब दो दिन ही पहने थे, हम उसको पहन के सोए थे और बस उठे थे।
तो ये पुराने कपड़ों का गिव अवे चल रहा है और ये नए कपड़े खोल खोल के दिखा रहे हैं, मतलब क्योंकि और कुछ करने को है नहीं ना, क्या करेंगे। तो आप समझ जाइए, अब आप इनके पास कुछ भी नहीं बचा है। अब भाई और भाभी के व्लॉग्स इतने बोरिंग हो चुके हैं। भाभी के पास व्लॉग में पता है क्या आने वाला है, जो Farah khan के लिए उसने खाना बनाया था,
चिकन पॉकेट्स। तो guys last time chicken pockets खराब हो गए थे, तो इस बार मैंने अच्छे से बनाए हैं।
फिर ये मैडम दिखाती है कि जहाँ पे गए थे किसी इवेंट वगैरह में तो इन्हें फ्री की इफ्तारी मिल गई है, तो दिखा रही है
कि फलाना ठिकाना ने मुझे फ्री की इफ्तारी दी है, बहुत अच्छे लोग हैं क्योंकि हमें फ्री में देते हैं, जो भी लोग हमें फ्री में देते हैं ना बहुत अच्छे होते हैं।
इतने सारे लड्डू कहाँ गए, खा भी गए क्या? अभी तो तुम ऊपर कह रहे थे कि नहीं
हम तो मीठा नहीं खाएंगे, हमने एक दूसरे की कस्में खाई है।
तो कस्में वादे, ओ लड्डू वाले नहीं थे वो, सिर्फ अम्मी बोलती
जलेबी और गुलाब जामुन के हैं, गुलगुले के थोड़ी हैं। फिर बोलेंगे लड्डू के भी नहीं होते अम्मी कस्में, तो
छः सात लड्डू मै- मैडम बैठे बैठे सूत गई हैं।
फिर अम्मी इतने ही आए थे, उन्होंने हमें कम दिए थे लड्डू।
तो बस यही था इसके ब्लॉग में और कुछ नहीं था। तो guys, if you like this content please like, share and subscribe and have a great day. इसमें आप, uh, कुछ है नहीं इनके पास बचा, तो आप कितने दिन देखेंगे इनको। और मैं भी सोच रही हूँ मैं कितने दिन इनकी कहानियाँ करूँगी, मैं तो खुद बोर होने लगी हूँ यार। This is not fair. I want to, I want to do justice to my talent, I want to start something new. But ठीक है, अ, आप बने रहिए, आप बताना कैसा लगा ये, और आप बताना मैं क्या स्टार्ट करूँ। I have a talent of roasting people, I can add humour to.
your life. And what else, या इतना ही है अभी मेरे रेज्यूमे पे, जो कि यूट्यूब का करियर है उस वाले रेज्यूमे पे। तो बताना कैसा लगा और कुछ सजेस्ट करना। तो चले guys, have a great day. और हाँ, मुझे ये मत बोलना कि मैं किसी और व्लॉगर का वो करूँ, कोई इंटरेस्टिंग व्लॉगर हो तो फिर भी चल जाएगा। देखो व्लॉगिंग का करियर है ना, अब ज़्यादा लोगों का चलेगा नहीं ये व्लॉगिंग। व्लॉगिंग किसी में पेशेंस नहीं रह गया पंद्रह पंद्रह मिनट के व्लॉग देखने का। और सच बताऊँ तो मैं आपको एक टिप दे देती हूँ, आप इसका व्लॉग ना 1.5 या वन पॉइंट, एटलीस्ट टू फाइव पे तो देखा करो, कुछ नहीं होता। जो 15 मिनट का व्लॉग है ना वो 10-12 मिनट में ख़त्म हो जाएगा। 1.5 पे चला दो, फटाफट फटाफट निकल जाएगा। और अगर आपको नहीं समझ आ रहा मैं क्या कह रही हूँ, 1.5 पे चलाना किसे कहते हैं, तो let me know, I will, I will make a video of that and I will show you so that you can learn how to play videos in fast speed. तो चले guys, have a great day, bye bye.